दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोगों ने अब तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें और सब्सक्राइब करने के पश्चात बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें वो आपको आसानी से नोटिफिकेशन द्वारा मिल जाए। दोस्तों, पिछले पार्ट में हमने आपको बताया था नेटवर्क प्रॉब्लम के बारे में और आज हम आपको बताएंगे माइक के बारे में। जी हाँ दोस्तों, माइक का फुल फॉर्म होता है माइक्रोफोन। पार्ट नंबर है आज 21। ठीक है दोस्तों, माइक तीन तरह के माइक होते हैं। वैसे तो ये दो कैटेगरी में आते हैं। पहला होता है आईसी माइक, आईसी माइक, ठीक है। ये इस इसका मैं रेल शेप बना देता हूँ। इसके नीचे पांच पिन होती है, ठीक है, नीचे की साइड। और दूसरा जो होता है उसमें चार पिन होती है। ये पिन जो होती हैं वो सिल्वर होती हैं, ठीक है, सभी पिन सिल्वर की होती हैं। और जो बॉडी होती है, ये जो बॉडी होती है ये स्टील की होती है। तो ये तो कैटेगरी एक हो गई है आईसी माइक। अब दूसरा माइक जो है वो है नॉर्मल माइक। ठीक है दोस्तों, नॉर्मल माइक का रेल शेप में बना रहा हूँ तो इस तरह से गोल होता है, ठीक है, और इसमें दो पिन होती हैं। एक पिन जो होती है वो ग्राउंड से इसकी बॉडी से टच होती है, जिसको हम माइनस बोलते हैं। एक जो टच नहीं होती उसको हम प्लस बोलते हैं। तो ये होता है नॉर्मल माइक। कि कैसे दिखते हैं ये रियल में कैसे दिखते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। पहले थोड़ा सा इसका थ्योरी बता देता हूँ। देखिए, इसकी कीमत है दो से ढाई रुपये, ठीक है, दो से पाँच रुपये तक की भी इसकी कीमत है। दो रुपये से शुरुआत होती है, ठीक है। और जो ये वाले माइक आते हैं, ये जो ये वाले ये दस से पंद्रह रुपये के आते हैं या उससे महंगे भी हो सकते हैं, ठीक है। तो दस से पंद्रह रुपये से इनकी स्टार्टिंग होती है दोस्तों। अब देखिए इनकी testing क्या होती है, इन सभी को हम कैसे पता करें कि माइक ख़राब है। देखिए, अगर आपके मोबाइल से की जाने वाली रिकॉर्डिंग या कॉल नहीं हो, दूसरे मोबाइल से आपकी आवाज़ नहीं जा रही है, आपके मोबाइल से दूसरे के मोबाइल में कॉल करने पे आवाज़ कट कट के जा रही है, आवाज़ जा ही नहीं रही है, या आप तेज़ बोल रहे हैं, मुंह लगा के बोल रहे हैं फ़ोन से जब जा रही है, या एक बार तेज़ हो रही है फिर एक बार दब रही है, या आवाज़ के साथ कोई अन्य प्रॉब्लम, कुछ अलग तरह की आवाज़ें आना, ये सब प्रॉब्लम हो रही है तो समझो कि आपका मोबाइल का माइक ख़राब है। उस कंडीशन में आपको माइक बदलना है। ये टू पिन का जो माइक होता है दोस्तों, इसके अंदर दो तार लगे होते हैं इस तरह से, एक माइनस होता है एक प्लस होता है। आपको प्लस प्लस की जगह पे लगाना है, प्लस रेड होता है और ये ब्लैक या ब्लू कोई अन्य कलर में होता है, ठीक है। और ये जो माइक होते हैं इनके अंदर तार नहीं होते हैं, इनके अंदर नीचे पिन होती हैं और इनको एसएमडी की मदद से निकाला जाता है और एसएमडी की ही मदद से, हॉट एयर गन की मदद से ही इनको चेंज किया जाता है दोस्तों। तो वहीं उनसे ही निकलते हैं और इनकी testing क्या होती है वो मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, तो वीडियो के साथ बने रहें। ध्यान से देखिए दोस्तों, आपके सामने तीन माइक नज़र आ रहे होंगे। ये दो जो माइक हैं वो है आईसी माइक और ये जो हम एक माइक है ये दो तार वाला दो पिन वाला है, ये है नॉर्मल माइक। दोस्तों इस माइक के अंदर ज़्यादातर यही लगे होते हैं चाइनीज़ मोबाइल में और एंड्रॉयड मोबाइल में ज़्यादातर यही लगे होते हैं, ठीक है। और ये बहुत कम मिलेंगे, कम फ़ोनों में लगे मिलेंगे, ठीक है, वो भी एंड्रॉयड फ़ोन में ही मिलेंगे दोनों। तो इसके अंदर दो पिन होती हैं, एक प्लस की होती है एक माइनस की होती है दोस्तों। और देखिए अब यहाँ पे देखिए ये पाँच पिन वाला माइक है। अब इसको उल्टा करके हम आपको दिखाते हैं, ये चार पिन वाला माइक है। दोस्तों अगर आप लोगों के पास जो मोबाइल है उसमें दो पिन का मोबाइल है, सॉरी दो पिन का माइक लगा हुआ है, तो आपको दो पिन का ही लगाना होगा, चाहे फिर कोई भी माइक हो। और पाँच पिन वाले में पाँच पिन का लगेगा और चार पिन में चार पिन का ही लगेगा। आप ये नहीं कर सकते कि चार पिन की जगह, चार पिन वाले माइक की जगह दो पिन का लगा दो या पाँच पिन का लगा दो, ऐसे आप नहीं लगा सकते। आपको उसी हिसाब का माइक लगाना पड़ेगा। माइक छोटा हो बड़ा हो, ये भी साइज भी आपको मैच करना होगा। अगर आप साइज मैच नहीं करेंगे तो इनकी पिन भी नीचे से मैच नहीं होंगी। और जो दो पिन वाला माइक है ये आप छोटा बड़ा कोई भी फिट हो जाए वो आप लगा सकते हो, लेकिन ज़्यादातर यही होते हैं। और दोस्तों ये जो आईसी माइक है ज़्यादातर सैमसंग और एमआई वगैरह के फ़ोन में ज़्यादातर मिलते हैं, और बाकी मोबाइलों में ये टू पिन वाला जो माइक है, नॉर्मल माइक है, ये मिलते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। इनके ऊपर एक स्पेशल अलग से और वीडियो हम बनाएंगे, ठीक है।
तो उस वीडियो में हम और ज़्यादा आपको बताएंगे और इसकी testing आपको बता देते हैं। देखिए दोस्तों, पाँच पिन का मैं आपको एक बार बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए, एक साइड तीन पिन है, एक साइड दो पिन है। जो तीन पिन आप देख रहे हैं दोस्तों, इस बीच वाली पिन पे मल्टीमीटर की एक पिन रखी है और बाकी दोनों पर वैल्यू आनी चाहिए, ठीक है। और वो भी मल्टीमीटर की एक साइड पे, दूसरी साइड चेंज करके लगाएंगे तो आपको कुछ नहीं देखने को मिलेगा। तो ये माइक सही है। अगर दोनों साइड से वैल्यू आ रही है या बीप आ रही है तो माइक ख़राब है। इसमें चार पिन वाले में ध्यान से देखने को मिलेगा कि दो जो पिन हैं वो आपस में मिली होती हैं, जो कि ग्राउंड होती हैं, और दो अलग होती हैं। जब हम इस साइड से वैल्यू लेते हैं, इस साइड पर एक मल्टीमीटर की पिन रखते हैं, तो दूसरी इन दोनों पिनों पर वैल्यू आनी चाहिए, वो भी मल्टीमीटर की एक साइड से। अगर बीप आ रही है या वैल्यू नहीं आ रही है तो ये ख़राब है। तो इसकी ये testing है। और इस वाले पे एक साइड वैल्यू आनी चाहिए मल्टीमीटर से, दूसरी साइड वैल्यू नहीं आनी चाहिए, तो ये ठीक है। अगर दोनों साइड वैल्यू आती है, बीप आती है, तो ये ख़राब है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक दीजिए। कुछ और ज़्यादा क्वेश्चन है आपके तो कमेंट कर सकते हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।